Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम यहाँ पे आलिया कट ब्लाउज़ कटिंग और स्टिचिंग करना सीखेंगे। तो सबसे पहले मेज़रमेंट देख लेते हैं। शोल्डर है मेरा thirteen and half inch, length fourteen and half inch, fitting है मेरी thirty one and half inch और कमर है twenty six, apex to apex है seven inches, shoulder to apex रहेगा nine and half, sleeve ten and half और ऊपर से हम हल्का सा पफ बनाएंगे स्लीव में। अगर आप बनाना चाहते हैं तो बनाएं, अदरवाइज़ इसको स्किप भी कर सकते हैं। और जो नीचे से बॉटम रहेगा हमारी स्लीव का वो टेन इंचेस रहेगा और नेक की जो लेंथ रहेगी फ्रंट में वो सेवन एंड हाफ इंचेस रहेगी और बैक पैक रहेगा वन एंड हाफ इंचेस तक। उसके बाद जो यहाँ पे हमारा पैटर्न रहेगा फ्रंट पार्ट का वो कुछ ऐसे रहेगा। यहाँ पे हल्का सा वी लीफ नेक आएगा और यहाँ से ऐसे राउंड शेप आएगी ऐसे यहाँ पे। और यहाँ पे जो नॉर्मल स्लीव है वो कुछ ऐसे रहेगी, लेकिन मैंने यहाँ पे हल्का सा वन इंच तक यहाँ पे पफ दिया है ताकि वो थोड़ा सा सुंदर लगे, इसलिए मैंने हल्का सा यहाँ पे पफ दे दिया है। आप चाहे तो इसको सिंपल भी रख सकते हैं। और फ्रंट में हम यहाँ पे लेस लगाएंगे यहाँ पे ऐसे, और बैक का नेक मेरा पैक रहेगा यहाँ पे ऐसे। तो ऐस इस टाइप से आज हम ब्लाउज़ कटिंग और स्टिचिंग करना सीखेंगे। तो सबसे पहले आज हम मेन अस्तर पे कटिंग करेंगे, जो क्योंकि कमेंट्स आते हैं कि पहले फर्मा बनाते हैं और उसको बाद में कैसे कट करते हैं। तो बैक पार्ट को आज हम मेन अस्तर पे ही कट करेंगे। तो इसको कैसे कट करना है, सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे अपना शोल्डर। जितना हमारा शोल्डर है सबसे पहले यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे ऐसे, और जितना मेरा शोल्डर है यहाँ पे थर्टीन एंड हाफ इंचेस उसका हम हाफ कर लेंगे। तो सिक्स पॉइंट सेवन फाइव आपका फोर्टीन भी हो सकता है, फिफ्टीन भी हो सकता है, आप उसके अकॉर्डिंग इसका हाफ कर लें। तो मेरा सिक्स पॉइंट सेवन फाइव आया, तो मुझे यहाँ पे सिक्स पॉइंट सेवन फाइव लेना है और यहाँ से डाउन जाना है one inch. One inch down जाना सभी साइज़ के लिए कंपलसरी रहेगा। और यहाँ पे हमारा एक नेक पैक है और एक नेक डीप है, तो यहाँ पे हम अपना आर्म होल निकालने के लिए chest divide by six plus one करेंगे। तो यहाँ पे देखिए thirty one and half divide by six plus one करेंगे, सिक्स पॉइंट टू फाइव यानी सिक्स इंच के ऊपर दो लाइन। ये हमारा यहाँ पे तो अभी हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें अपने शोल्डर का हाफ करना है। हाफ हमने कर दिया और यहाँ पे एक चीज़ हम ध्यान देंगे, सबसे पहले फिटिंग का निशान लगाएंगे। जो बैक पार्ट है हमारा वो पूरा पैक है यहाँ पे, तो हम यहाँ पे टू एंड हाफ इंचज़ का लूजिंग इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए thirty one and half plus two and half हमने किया, थर्टी फोर डिवाइड बाय इसको फोर करेंगे तो एट एंड हाफ इंचज़ आया मेरा यहाँ पे। तो बैक पार्ट में हमने टू एंड हाफ इंचज़ का लूजिंग ऐड किया है और यहाँ पे वन एंड हाफ इंच का रखा है हमने मार्जिन। मार्जिन क्या होता है कि जब हमारा ब्लाउज टाइट हो जाता है, ये लूज रहता है, तो हम वहाँ पे सिलाई लगा सकें, वो हमारा मार्जिन है जो अंदर की तरफ रहेगा। और लूजिंग जो हमने ऐड की है वो हमारी फिटिंग साइड में रहेगी, वो हमने लूजिंग ऐड की है। तो अभी हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे सिक्स पॉइंट सेवन फाइव है तो यहाँ पे फाइव पॉइंट सेवन फाइव पे निशान लगाएंगे और यहाँ पे सिक्स पॉइंट टू। तो जितना मेरा शोल्डर है उससे वन इंच कम और जितना शोल्डर है उससे हाफ इंच कम करके हमने निशान लगाया है। और यहाँ पे पॉइंट सेवेंटी फाइव पे निशान लगाएंगे क्योंकि ये जो पॉइंट सेवेंटी फाइव है वो हमारी फिटिंग के अकॉर्डिंग आता है और इसका जो एक्सप्लेन है मैंने बहुत सारी वीडियोस में किया है पहले भी। और यहाँ पे ये जो थर्टी से थर्टी नाइन के बीच में जो हमारी फिटिंग रहेगी वहाँ पे पॉइंट सेवेंटी फाइव आएगा और फोर्टी से जितना प्लस रहेगा वो अलग-अलग साइज़ के अकॉर्डिंग आएगा। अगर आप ऑनलाइन क्लास लेना चाहते हैं, अगर वीडियोस देखने के बाद भी आपके डाउट्स क्लियर नहीं हो रहे हैं, तो हमारा बैच फरवरी से स्टार्ट हो रहा है, उसका अपडेट आपको यूट्यूब पे और व्हाट्सएप पे भी मिल जाएगा। आप नंबर सेव कर लें हमारा, स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा होगा। तो आप क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं, बेसिक से एडवांस पूरा भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपकी कोई फेवरेट क्लास है, यानी किसी ब्लाउज़ के लिए आप स्पेशल क्लास लेना चाहते हैं, तो आप सिंगल क्लास भी वहाँ पे परचेज़ कर पाएंगे। तो उसके बाद यहाँ पे हम इस वाले निशान को थोड़ा सा आगे की तरफ लेके जाएंगे और ये जो मेन मार्किंग है और पॉइंट सेवेंटी फाइव वाला मार्किंग, इन दोनों निशानों को मिलाएंगे आपस में। और यहाँ पे ऐसे राउंड शेप देंगे। उसके बाद यहाँ पे हम जाएंगे हाफ इंच बाहर और यहाँ से जाएंगे थोड़ा सा ऐसे नीचे की तरफ और फिटिंग का मेन मार्किंग।
और यहाँ पे ऐसे। ये हमारा बैक पार्ट का हमने यहाँ पे अपना आर्म होल ड्रॉ कर लिया। उसके बाद हमने यहाँ पे सेंटर से टू एंड हाफ़ इंचज़ का निशान नहीं लगाया था तो हम इस निशान को लगाएँगे और इस वाले जो हमने वन इंच डाउन किया था अपना शोल्डर, उस वाले निशान के साथ इसको ऐसे मिला देंगे। उसके बाद हम यहाँ पे अपनी लेंथ पे निशान लगाएँगे। फोर्टीन एंड हाफ़ इंचज़ है तो फिफ्टीन एंड हाफ़ इंचज़ पे हम निशान लगाएँगे और इस निशान को करेंगे हम यहाँ पे सीधा। और यहाँ पे देखिए मेरी चेस्ट ट्वेंटी सिक्स है, सॉरी वेस्ट ट्वेंटी सिक्स है, डिवाइड बाय फोर करेंगे सिक्स एंड हाफ इंचज़। और यहाँ पे हम कोई भी लूजिंग ऐड नहीं करेंगे और मार्जिन लेंगे हम वन एंड हाफ इंचज़ का। और यहाँ पे ध्यान रहे कि ये हम मेन अस्तर पे आज कटिंग कर रहे हैं ओनली बैक पार्ट की। फ्रंट के लिए हम फर्मा ही बनाएंगे। ये हो गया हमारा बैक पार्ट ड्रॉ। उसके बाद हमें यहाँ पे शोल्डर रखना है अपना टू एंड हाफ इंचज़। तो हम यहाँ पे सबसे पहले हाफ हाफ इंच नीचे एक लाइन ड्रॉ करेंगे जो हमारी सिलाई वाली लाइन होगी। तो यहाँ पे हमें देखिए टू एंड हाफ इंचेस लेंगे हम शोल्डर, तो यहाँ पे थ्री एंड हाफ इंचेस रखेंगे क्योंकि हाफ इंच हमारा सिलाई में यहाँ पे और हाफ इंच यहाँ पे आएगा। तो अभी ये जो हमने डाउन किया हुआ शोल्डर है और टू एंड हाफ इंचेस वाला मार्क है जो हमारा, सबसे पहले हम इसका करेंगे सेंटर, क्योंकि हमें यहाँ से अपने नेक की लेंथ लेनी है। तो जो नेक की लेंथ रहेगी हमारी, बैक नेक की लेंथ है वन एंड हाफ इंचेस या वन पॉइंट ट्वेंटी फाइव, हम वन पॉइंट ट्वेंटी फाइव रखेंगे, वन एंड हाफ इंचेस ज़्यादा हो जाएगा। और यहाँ पे इसके साथ ऐसे इसको मिलाएंगे। उसके बाद ये जो हमने हाफ इंच नीचे डाउन किया है, हम यहाँ से ऐसे नेक में शेप देंगे। तो यहाँ तक जो है वो मेरा बैक पार्ट यहाँ पे पूरा कंप्लीट हो गया है। उसके बाद हम अपना फ्रंट पार्ट ड्रॉ करेंगे, फिर यहाँ से साइड से हम इसको कंप्लीट करेंगे। बैक पार्ट के बाद फ्रंट पार्ट में हम पहले देंगे एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे और उसके बाद जितना हमारा शोल्डर है उसका हाफ करेंगे। तो यहाँ पे आएगा six point seventy five, seventy five पे निशान लगाएंगे। ऑन फोल्ड साइड से लेंगे हम टू एंड हाफ इंचेस और यहाँ से वन इंच डाउन करेंगे वन इंच डाउन करना सभी साइज़ के लिए कंपलसरी रहेगा। और यहाँ पे जितनी हमारी चेस्ट है thirty one and half divide by six plus one करेंगे सिक्स पॉइंट ट्वेंटी फाइव, क्योंकि एक नेक पैक और एक नेक डीप है हमारा, तो यहाँ पे सिक्स पॉइंट ट्वेंटी फाइव पे हमारा निशान आएगा। इस निशान को करेंगे हम यहाँ पे सीधा। उसके बाद टू एंड हाफ और डाउन किया हुआ शोल्डर है, इन दोनों निशानों को भी मिलाएंगे यहाँ पे ऐसे। और अभी हमें अपना आर्म होल ड्रॉ करना है, तो यहाँ पे हमारा नेक डीप है फ्रंट में, तो हमें अपने शोल्डर से माइनस करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल ओनली हम एग्जाम्पल देखेंगे, जैसे ये वन एंड हाफ से टू इंच का शोल्डर है, अगर आपका शोल्डर वन एंड हाफ से टू इंच के बीच में आ रहा है और वी लीफ नेक है और यहाँ पे सेवन से सेवन एट यानी सेवन से सेवन एंड हाफ के बीच में आपका नेक है, जैसे सेवन टू एट लिखा है तो सेवन एंड हाफ इसके बीच में आता है, तो हम इस वाली लाइन में देखेंगे तो यहाँ से माइनस होगा मेरा माइनस टू पॉइंट ट्वेंटी फाइव, तो हम अपने शोल्डर से माइनस टू पॉइंट ट्वेंटी फाइव करेंगे तो हमारा शोल्डर गिरेगा नहीं और यहाँ पे हमारी जो लूजिंग रह जाती है तो वो वही यहाँ पे फिटिंग भी अच्छी आएगी। अगर आपको ये शोल्डर चार्ट बाय करना है तो आप स्क्रीन पे दिए नंबर पे मैसेज कर सकते हो, ये आपको परचेज करना पड़ेगा। अगर आप फिर भी आपके डाउट्स क्लियर नहीं होते हैं तो आप ऑनलाइन क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं जो फरवरी से स्टार्ट हो रही है। फुल बैच भी आप ज्वाइन कर सकते हैं ब्लाउज मास्टर क्लास का, बेसिक से लेके एडवांस का, और जो क्लास आपकी फेवरेट है, जैसे कि मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, आप सिंगल क्लास को भी यहाँ पे परचेज कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए हमने फॉर एग्जांपल देखा टू एंड हाफ इंचेस, लेकिन मैंने यहाँ पे चेक किया है कि मेरे शोल्डर में से टू इंच माइनस होगा, तो थर्टीन एंड हाफ इंचेस में से मैं टू इंच माइनस करूँगी तो eleven and half inches, eleven and half inch का हम यहाँ पे हाफ करेंगे तो फाइव पॉइंट सेवन फाइव आया मेरा यहाँ पे, फाइव पॉइंट सेवन फाइव, और यहाँ भी हम फाइव पॉइंट सेवन फाइव पे ही निशान लगाएंगे और इस निशान को करेंगे हम यहाँ पे सीधा। अभी देखिए हमने अपनी लेंथ पे निशान नहीं लगाया है क्योंकि जब तक हमारा नेक ड्रॉ नहीं होगा तब तक हम लेंथ पे निशान नहीं लगा पाएंगे। और बैक पार्ट में हमने जो स्ट्रेट लाइन थी हमारी उससे हमने अपनी लेंथ पे निशान लगाया था। बैक की लेंथ हमारी छोटी हो जाए वन से टू इंच तक तो वो चलेगा, लेकिन फ्रंट में हमें अपनी लेंथ को छोटा नहीं करना है।
और मेज़रमेंट कैसे लेना है, ब्लाउज मास्टर क्लास की प्लेलिस्ट में आपको इसका वीडियो मिलेगा, आप मेज़रमेंट कैसे लेना है वो चेक कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो माइनस किया हुआ शोल्डर और टू एंड हाफ इंचेस है, इसका हम सेंटर करेंगे और यहाँ से अपने नेक की लेंथ पे निशान लगाएंगे। तो नेक है मेरा यहाँ पे सेवन एंड हाफ इंचेस। तो अभी यहाँ पे देखिए जो हमारा नेक है वो हमारी चेस्ट लाइन से नीचे आ रहा है, तो हमें यहाँ पे लूजिंग कितना ऐड करना है और टू एंड हाफ इंचेस है, इसका हम सेंटर करेंगे और यहाँ से अपने नेक की लेंथ पे निशान लगाएंगे। तो नेक है मेरा यहाँ पे सेवन एंड हाफ इंचेस। तो अभी यहाँ पे देखिए जो हमारा नेक है वो हमारी चेस्ट लाइन से नीचे आ रहा है, तो हमें यहाँ पे लूजिंग कितना ऐड करना है, two inches, only two inches हम ऐड करेंगे। बैक में हमने two and half inches loosening add किया और फ्रंट में हमने टू इंच लूजिंग ऐड किया, क्योंकि लूजिंग ऐड जो होता है वो हमारे नेक के ऊपर डिपेंड करता है कि हमारा नेक कितना डीप है। अगर हमारा नेक यहाँ तक होता, जहाँ तक हमारी चेस्ट लाइन है, तो यहाँ पे हम टू एंड हाफ इंच भी लूजिंग ऐड कर सकते हैं। अगर इससे अभी यहाँ पे एक पॉइंट हम नोट करेंगे कि हमारा नेक चेस्ट लाइन से नीचे आ रहा है, हमारा नेक चेस्ट लाइन से नीचे आ रहा है, तो हम इसमें लूजिंग ऐड करेंगे वन एंड हाफ इंचेस, क्योंकि यहाँ पे नेक हमारा चेस्ट लाइन से नीचे है तो वो लूजिंग भी ज़्यादा लेगा, इसलिए हमने यहाँ पे लूजिंग ऐड करना है वन एंड हाफ इंचेस। अगर यहाँ तक होता हमारा नेक चेस्ट लाइन या चेस्ट लाइन से ऊपर वन से वन इंच तक ऊपर जाएगा तो हम इसमें लूजिंग ऐड करेंगे टू इंच। अगर इससे ऊपर रहेगा टू से थ्री इंच, चेस्ट लाइन से टू से थ्री इंच तक ऊपर रहेगा तो हम इसमें टू एंड हाफ इंचेस तक लूजिंग ऐड करेंगे। ये पॉइंट आपका क्लियर है। यहाँ से अगर चेस्ट लाइन से नीचे हमारा नेक जा रहा है तो हम उसमें वन एंड हाफ इंच तक लूजिंग ऐड करेंगे। चेस्ट लाइन या उससे वन इंच तक ऊपर है तो टू इंच लूजिंग ऐड करेंगे। अगर यहाँ से जो हमारी चेस्ट लाइन है उससे टू इंच या थ्री इंच तक ऊपर हमारा नेक जा रहा है तो उसमें टू एंड हाफ इंच हम लूजिंग ऐड करेंगे। ये पॉइंट आपका क्लियर हो गया। उसके बाद यहाँ पे हमारी चेस्ट है thirty one and half inches plus हम उसमें one and half loosening add करेंगे। लूजिंग ऐड हमें पहले ही कर देना है और डिवाइड बाय इसको करेंगे फोर, तो eight point twenty five, eight point twenty five आया मेरा फ्रंट में और वन एंड हाफ इंचेस होगा हमारा लूजिंग, सॉरी मार्जिन। उसके बाद चेस्ट लाइन से नीचे हमारा नेक जा रहा है तो सबसे पहले ये जो स्ट्रेट लाइन और क्रॉस लाइन के बीच में जितना भी गैप है, सबसे पहले तो हम इसको यहाँ पे करेंगे स्ट्रेट।
डीप नेक में ये सभी साइज़ के लिए कंपलसरी रहेगा जब हमारा नेक डीप रहेगा। और एक चीज़ और ध्यान देंगे कि हमारा नेक चेस्ट लाइन से नीचे जा रहा है तो इसमें point twenty five, point twenty five हम और माइनस कर देंगे। ये देखिए पॉइंट ट्वेंटी फाइव, ये मेरा पॉइंट ट्वेंटी फाइव से हल्का सा ऊपर आ रहा है, ये पॉइंट ट्वेंटी फाइव मेरा माइनस हो गया। अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, अपना आर्म होल ड्रॉ करेंगे। जितना मेरा शोल्डर है यहाँ पे, सबसे पहले हम इसका सेंटर करेंगे और इससे पॉइंट ट्वेंटी फाइव हम अंदर जाएंगे। और ये जो क्रॉस लाइन है यहाँ से पॉइंट सेवेंटी फाइव मैंने पहले ही क्लियर कर दिया है कि पॉइंट सेवेंटी फाइव कहाँ से आया है। अभी हम इस वाले मार्क को करेंगे थोड़ा सा नीचे और मेन मार्किंग, फिटिंग का मेन मार्किंग और पॉइंट सेवेंटी फाइव, इन दोनों को हम यहाँ पे ऐसे मिलाएंगे और ये मेरा आर्म होल यहाँ पे ड्रॉ हो गया। उसके बाद जितना मेरा शोल्डर था वहाँ पे टू एंड हाफ इंचेस था, तो हमने यहाँ पे थ्री एंड हाफ इंचेस लिया था, तो यहाँ भी थ्री एंड हाफ इंचेस पे निशान लगाएंगे। और यहाँ पे ऐसे सबसे पहले तो हम ऐसे वी नेक ड्रॉ करेंगे, लेकिन अभी हम अपने नेक का करेंगे सेंटर और सेंटर पे निशान लगाएंगे और यहाँ से जाएंगे हम पॉइंट ट्वेंटी फाइव तक नीचे और यहाँ पे ऐसे वी लीफ नेक यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। हल्का सा अगर यहाँ पे ये हमारा वी लीफ नेक ड्रॉ हो गया। उसके बाद अभी हम अपनी लेंथ पे निशान लगाएंगे। ये जो पॉइंट ट्वेंटी फाइव वाली नीचे हमने लाइन लगाई है उस वाली लाइन को नहीं देखेंगे, ये जो स्ट्रेट लाइन हमने यहाँ पे ड्रॉ की है इससे हम फिफ्टीन एंड हाफ इंचेस पे निशान लगाएंगे, क्योंकि फोर्टीन एंड हाफ इंचेस मेरी जो है वो ब्लाउज की रेडी लेंथ है। ऐसे हम यहाँ पे निशान लगाएंगे और उसके बाद यहाँ पे हम ये जो हमारी स्ट्रेट लाइन है सारे निशान हमारे नीचे वाले यहीं से ही लगेंगे। तो जो शोल्डर टू अपेक्स है नाइन एंड हाफ इंचेस है, तो हम यहाँ पे टेन इंचेस पे निशान लगाएंगे और ये सेवन इंचेस है तो थ्री एंड हाफ इंचेस पे निशान लगाएंगे अपेक्स टू अपेक्स। और यहाँ पे अगर थ्री इंचेस है तो उसमें हाफ इंच कम करेंगे तो ये थ्री इंच आएगा। अगर थ्री एंड हाफ इंचेस है तो उसमें से हाफ इंच हमने कम किया तो हमारा आया यहाँ पे थ्री इंचेस। और इस वाले निशान को मिलाएंगे हम यहाँ पे ऐसे और यहाँ पे डार्ट्स आएगा मेरा ट्वेंटी एट से थर्टी फाइव के बीच में टू एंड हाफ इंचेस का। ये डार्ट्स भी हमारा साइज़ के अकॉर्डिंग आता है।
आप सेम साइज़ जो मेरा प्रोसेस है, आप 45 साइज़ तक सेम प्रोसेस कर सकते हो, उसमें कोई भी चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ से हम डार्ट्स लेंगे तो यहाँ पे जो हमारा शोल्डर, जो हमारी चेस्ट लाइन है, वहाँ से हम जाएंगे 1.25 ऊपर की तरफ और यहाँ से हाफ इंच के ऊपर एक लाइन, क्योंकि 1.25 का जो हाफ होता है, देखिए 1.25 का हाफ करेंगे हम तो देखिए हाफ इंच के ऊपर एक लाइन आएगा। तो ये हमें डार्ट्स यहाँ पे मिल गई है। उसके बाद हम इस वाली डार्ट को यहाँ पे ऐसे जॉइंट करेंगे और यहाँ से हाफ इंच नीचे हम चेक करेंगे कि ये हमारा यहाँ पे कितना है। तो ये हमारा 1.25 आना चाहिए। तो हल्का सा पॉइंट मेरा बाहर जा रहा है, तो हम इस वाले पॉइंट के साथ इसको ऐसे मिलाएंगे। तो ये हमारा वन डार्ट हो गया यहाँ पे। अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, नीचे की तरफ हमें सबसे पहले अपनी वेस्ट पे निशान लगाना है, तो डार्ट को माइनस कर देंगे ऐसे। जितनी हमारी वेस्ट है 26 डिवाइड बाय 4 करेंगे, सिक्स एंड हाफ इंचेस। तो हम यहाँ पे सिक्स एंड हाफ इंचेस पे ही निशान लगाएंगे, इसमें कोई लूजिंग ऐड नहीं करेंगे। और वन एंड हाफ इंचेस हम इसमें मार्जिन ऐड करेंगे। इन दोनों निशानों को आपस में मिलाएंगे। और अभी ये जो हमारा साइड वाला निशान है, सबसे पहले अपेक्स पॉइंट और वेस्ट लाइन का करेंगे हम सेंटर, और जो सेंटर मिला है और वेस्ट लाइन, इसका भी हम यहाँ पे सेंटर करेंगे। और अपेक्स पॉइंट और सेंटर, इसका भी हम सेंटर करेंगे यहाँ पे ऐसे। और ये जो नीचे वाला हमारा पॉइंट मिला है, यहाँ से जाएंगे हम हाफ इंच बाहर की तरफ और यहाँ से जाएंगे पॉइंट ट्वेंटी फाइव और इस वाले पॉइंट के साथ यहाँ पे ऐसे मिलाएंगे। और नीचे हमें ऐसे ही क्रॉस जाने देना है। ये हमारा यहाँ पे कुछ ऐसे मिलेगा। और यहाँ पे देनी है हमें हल्की सी राउंड शेप। उसके बाद हम यहीं तक हाफ प्रिंसेस कट यहाँ पे ड्रॉ करेंगे, क्योंकि ऊपर का डार्ट हमें माइनस करना है। डार्ट अगर माइनस करेंगे तो सबसे पहले इसको चेक भी करेंगे तो 5.75 है तो यहाँ भी 5.75 होना चाहिए। और यहाँ से नीचे जो हमने डार्ट लिया है उसका मार्जिन हम नीचे ऐड करेंगे। यहाँ से हम जाएंगे हाफ इंच। अगर आप आर्म होल टाइट नहीं चाहते, अगर आप हल्का लूज करना चाहते हैं, अगर आप सेम प्रोसेस करेंगे, अगर हमें यहाँ से हाफ इंच नीचे जाऊंगी तो आर्म होल थोड़ा सा टाइट रहेगा और कोई क्रीज नहीं आएगी। लेकिन मैं यहाँ से पॉइंट ट्वेंटी फाइव हल्का सा और नीचे जाऊंगी। लेकिन आपको याद रखना है कि हमें फ्रंट पार्ट में हम कितना नीचे गए हैं, तो सेम हमें बैक पार्ट में भी उतना ही नीचे जाना होगा। तो यहाँ पे पॉइंट सेवेंटी फाइव मैं नीचे गई हूँ, ऐसे मैंने यहाँ पे निशान लगाया और यहाँ पे भी हम ऐसे निशान लगाएंगे। उसके बाद हम यहाँ पे ऐसे राउंड शेप ड्रॉ करेंगे। तो ये हमारा यहाँ पे हल्का सा लूज आएगा, जो आर्म होल रहेगा वो हल्का सा लूज रहेगा, यहाँ पे टाइट नहीं रहेगा। अगर आप हल्का सा लूज रखना चाहते हैं अपने आर्म होल को तो हाफ इंच से पॉइंट पॉइंट सेवेंटी फाइव, अगर इससे भी ज़्यादा लूज चाहते हैं तो वो थोड़ा सा यहाँ पे हल्का सा अगर फिर क्रीज आएगी अगर हम यहाँ से वन इंच डाउन जाएंगे और साइड से भी ये छोटे होने के चांसेस रहेंगे, तो हाफ इंच से पॉइंट सेवेंटी फाइव तक आप जा सकते हो। उसके बाद हमें यहाँ पे चेक करना है कि ये फ्रंट साइड से कितना है, फाइव इंच के ऊपर थ्री लाइन, तो हम यहाँ से भी चेक करेंगे कि ये फाइव इंच के ऊपर थ्री लाइन ही होना चाहिए यहाँ तक। तो नीचे हाफ इंच का गैप आया, तो हम साइड में वन इंच का गैप यहाँ पे ले सकते हैं। और नॉर्मली हम हाफ इंच का डाउन जाते हैं। नॉर्मली अगर हम ब्लाउज़ बनाएंगे, नॉर्मली, ये नॉर्मली मैं बता रही हूँ, जो हम शेप ड्रॉ करेंगे वो बाद में करेंगे। और ये जो अपेक्स पॉइंट है मेरा यहाँ पे, इस वाले अपेक्स पॉइंट को हम ऐसे निशान को आगे की तरफ बढ़ाएंगे और यहाँ पे हम डार्ट ले सकते हैं। अगर हमें प्रॉपर फिटिंग चाहिए तो मैं यहाँ पे डार्ट लूँगी, तो मैं यहाँ पे हाफ हाफ इंच का यहाँ पे ऐसे करके डार्ट ले लेंगे हम यहाँ, ऐसे हमने डार्ट लिया। अभी जब हम यहाँ से हाफ इंच ऊपर जाते हैं तो इसकी शेप जो है वो हमें नॉर्मली स्ट्रेट मिलती है। तो हम यहाँ से अप्रॉक्सीमेट जो जाएंगे वन इंच ऊपर जा सकते हैं, वन एंड हाफ इंच हमारा ज़्यादा हो जाएगा, लेकिन हम यहाँ पे वन एंड हाफ इंच तक ऊपर जाएंगे और यहाँ से जो हमारा डार्ट है हम यहाँ से ऐसे शेप देंगे इसमें ऐसे।
तभी जो है वो हमारा राउंड शेप आएगा आगे की तरफ। और यहाँ भी ये हमारा ऐसे रहेगा, तो ये शेप यहाँ पे ऐसे आएगा राउंड शेप में। अगर आप इससे भी ज़्यादा शेप देना चाहते हैं, क्योंकि ये यहाँ पे ऐसे डार्ट माइनस हो जाएगा, तो ऑलरेडी ये शेप हमारा ओके आएगा। तो उसके बाद अभी हमें क्या करना है, पॉइंट सारे हमारे ड्रॉ हो गए हैं। शोल्डर में हमारी जो पूरा स्ट्रेट होता है, यहाँ पे हम एक लाइन जितना इसको हल्का सा क्रॉस करेंगे, क्योंकि दोनों शोल्डर को हम स्ट्रेट नहीं रख सकते, तो इसलिए हमने एक लाइन जितना इसको क्रॉस किया है। अभी हम क्या करेंगे, अभी हम इसकी कटिंग करेंगे और ये हमारा ओनली पैटर्न है, तो हम यहाँ पे शोल्डर टू वेस्ट डार्ट बनाएंगे। शोल्डर टू वेस्ट डार्ट का हम जो निशान है वो बाद में लगाएंगे और सबसे पहले हमें एक डार्ट को कट करना पड़ेगा। ऐसे करके हमारा डार्ट माइनस हो गया और ये जो शेप है वो हमारी बिल्कुल परफेक्ट आई है। तो अभी हम क्या करेंगे, इस वाले निशान को जो मेन मार्किंग है इसको हम यहाँ से ऐसे हल्का सा शेप दे सकते हैं ताकि पॉइंट ना बने यहाँ पे। तो ऐसे इसको और अभी हम क्या करेंगे, जो हमारा शोल्डर है इसका करेंगे हम यहाँ पे सेंटर। जो हमारा शोल्डर है इस शोल्डर का करेंगे हम यहाँ पे सेंटर, सेंटर पे निशान लगाएंगे और इस निशान को अपने अपेक्स पॉइंट के साथ यहाँ पे ऐसे करके जॉइंट कर देंगे। और यहाँ पे जॉइंट करने के बाद इसको करेंगे हम यहाँ पे कट।
तो यहाँ पे ये हमारा blouse shoulder to waist dart cutting हमारी कंप्लीट हो गई है। उसके बाद हमें यहाँ पे ऐसे करके हल्का सा राउंड शेप देना है ताकि यहाँ पे कोई पॉइंट ना बने। ओनली हमें हल्का सा पॉइंट देना है यहाँ पे, और यहाँ पे भी हमें दूसरी साइड भी हम हल्का सा पॉइंट दें को कट करेंगे। तो अभी हम देखेंगे कि हमने अपने पॉइंट को कैसे कट किया है। जब हम इसको मिलाएंगे तो यहाँ पे ये देखिए, जब पहले हमारा अपेक्स पॉइंट यहाँ था तो हमने हल्का सा इसको राउंड शेप ऐसे कट किया है ताकि वो जो पॉइंट बना हुआ था हमारा कट का पॉइंट वो ना बने यहाँ पे। अभी हमारे फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई है। अभी हम यहाँ पे मार्जिन ऐड करेंगे और इसकी कटिंग करेंगे मेन अस्तर पे। उसके बाद हम अपने बैक पार्ट को कट कर लेते हैं। इस वाले पार्ट को लेंगे हम अपने। उसके बाद हम यहाँ से पॉइंट सेवेंटी फाइव, हम फ्रंट पार्ट में पॉइंट सेवेंटी फाइव गए थे, लेकिन मैं यहाँ पे हाफ इंच ही नीचे डाउन जाऊँगी। उसका रीज़न है कि बैक जो हमारा आर्म होल है वो वैसे ही लूज़ ही रहता है और फ्रंट में हमने पॉइंट सेवेंटी फाइव यानी पॉइंट ट्वेंटी फाइव उसमें लूजिंग ऐड किया तो वो नॉर्मली लूज़ हो जाएगा। आप चाहें तो पॉइंट सेवेंटी फाइव इसको माइनस कर सकते हैं, लेकिन मैंने हाफ इंच ही माइनस किया है यहाँ पे। और उसके बाद हम अपने इस वाले पार्ट को यहाँ पे ऐसे कट टू कट रखेंगे, यहाँ पे ऐसे और यहाँ पे ऐसे, ये हमारा ऐसे हो गया। उसके बाद ये हमारा फिटिंग यहाँ पे ऐसे आएगा और इसको हम यहाँ पे ऐसे हल्का सा क्रॉस ही लेके जाना है हमें, यहाँ से स्ट्रेट नहीं रखना है। तो ये यहाँ पे हम चेक करेंगे पॉइंट ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे हम हाफ इंच तक माइनस कर सकते हैं या हाफ इंच के ऊपर एक लाइन या पॉइंट सेवेंटी फाइव, यानी जितना हमारा यहाँ पे गैप है आप उसे point twenty five, half inch या पॉइंट सेवेंटी फाइव तक इसको माइनस कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे पॉइंट सेवेंटी फाइव तक यहाँ पे माइनस करूँगी।
मैंने पॉइंट सेवेंटी फाइव लिया है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे इसको ऐसे सीधा रख के जॉइंट करना है, यहाँ पे ऐसे जॉइंट नहीं करना है और हल्का सा यहाँ पे ऐसे राउंड शेप देना है। उसके बाद ये जो मेरा बैक पार्ट है, इसको हम यहाँ पे ऐसे ऐसे मिला देंगे। इस वाले पार्ट को हम यहाँ पे ऐसे मिला देंगे। तो ये साइड से हमारा पार्ट रेडी हो गया। और हुक एंड I के लिए हमारा फ्रंट में ही मार्जिन रहेगा, तो वो हम फ्रंट में ही रखेंगे उसकी ओपनिंग और इसको हम कट कर देंगे। उसके बाद जो हमने यहाँ पे अपना पैटर्न कट किया था, जो बैक पार्ट हमने कट किया है, ये उसके साइड से बची हुई हमारी लाइनिंग है। तो ये पैटर्न हमारा यहीं पे ही सेट हो गया है। एक्स्ट्रा अस्तर हमें वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, तो आप ऐसे भी इसको सेट करके देख सकते हो। अगर साइज़ नॉर्मल है तो वो यहाँ पे भी सेट हो जाएगा। तो अभी हमने देखिए मार्जिन कहाँ पे ऐड किया है, जो हमारा शोल्डर टू वेस्ट डार्ट है वहाँ पे हमने हाफ इंच ऐड किया है और यहाँ पे मैंने हुक एंड I के लिए हाफ इंच मार्जिन ऐड किया है और यहाँ पे हाफ इंच हमने मार्जिन ऐड किया। बाकी को हम कट टू कट रख के कट करेंगे। कटिंग करने के बाद हम यहाँ पे शोल्डर टू अपेक्स का ये जो मेरा निशान है यहाँ पे, इसको हम डार्क करेंगे, इसको हम डार्क करेंगे और यहाँ पे हम कट भी देंगे। अभी ये कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। उसके बाद हम इसकी स्लीव्स को कट करेंगे। ब्लाउज की कटिंग कंप्लीट होने के बाद अब हम इसकी स्लीव कट करेंगे। तो स्लीव कट हमें कैसे करनी है, ये मेरा टी शर्ट का फर्मा है, टी शर्ट स्लीव का फर्मा है। तो यहाँ पे अगर हम टी शर्ट स्लीव का फर्मा यूज़ करेंगे तो क्रीज नहीं आएगी। रेगुलर स्लीव का फर्मा भी हमें कैसे बनाना है वो मैंने वीडियो बनाया है, और इस फर्मे को हमें यूज़ कैसे करना है, तो हमें हल्का सा यहाँ पे चुन्नट चाहिए। तो अभी हम क्या करेंगे, पफ चाहिए मुझे यहाँ पे हल्का सा, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगी, सबसे पहले यहाँ मैं एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करूँगी और जो ऊपर से है, ऊपर से भी हम यहाँ पे वन इंच पे निशान लगाएंगे और यहाँ पे मैं सेंटर से भी वन इंच ऐसे करके निशान लगाऊंगी। यानी मुझे यहाँ ऊपर भी वन इंच का गैप चाहिए और यहाँ भी मुझे वन इंच का गैप चाहिए और जो इसकी लेंथ है वो मुझे चाहिए यहाँ पे साढ़े दस इंच। तो मैं यहाँ पे साढ़े दस इंच पे ही निशान लगाऊंगी क्योंकि हम ओनली फर्मा कट कर रहे हैं। आप चाहें तो स्लीव भी कट कर सकते हैं, मैं आपको कटिंग करने का तरीका बता रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ तक मेरी स्लीव्स की लेंथ है, यहाँ तक यानी मेरा यहाँ तक, तो हम यहाँ पे ऐसे इसको कॉर्नर में क्रॉस करेंगे और ये जो मुझे चुन्नट चाहिए ऊपर की तरफ और यहाँ पे सेंटर में वन इंच का, तो मैंने यहाँ पे ये जो निशान लगाया था मैंने यहाँ पे अपनी स्लीव्स को ऐसे रख दिया फर्मे को। अभी हमें क्या करना है, ओनली हमें यहाँ पे अपनी स्लीव का जो है वो मुझे ऐसे अपना आर्म होल ड्रॉ, सॉरी ये जो शेप है वो मुझे यहाँ पे ड्रॉ करनी है। तो अभी इसका रीज़न देखिए, हमने यहाँ पे फर्मा क्यों बनाया है और ये हमने ऐसे ड्रॉ क्यों किया है। जब भी हमारी फिटिंग, मान लो कि यहाँ तक हमारा शोल्डर आ रहा है तो ये गैप हमें अपने आप ही मिलेगा, और अगर यहाँ तक हमारी स्लीव जा रही है तो ये देखिए यहाँ पे ज़्यादा गैप हो गया तो ये भी हमें अपने आप मिलेगा और ये डिसाइड करने की हमें ज़रूरत नहीं है, तभी जो हमारी है वो क्रीज यहाँ पे नहीं आएगी। और उसके बाद अभी हमें सिर्फ शेप के लिए इस फर्मे का यूज़ करना है, तो अभी हम इस फर्मे को उठाएंगे और यहाँ से इसको ऐसे कर देंगे। उसके बाद ये जो हमारी स्ट्रेट लाइन है यहाँ पे, इसको हम सीधा करेंगे ऐसे। अभी हम अपना शोल्डर यहाँ पे चेक करेंगे, तो सबसे पहले बैक का लेंगे और ये जो हाफ इंच सिलाई हमारी आएगी ऊपर की तरफ, तो हम यहाँ पे ये जो हमने वन इंच का निशान लगाया है इसको छोड़ के ही हम यहाँ पे ऐसे रखेंगे। ये हमने यहाँ पे निशान लगाया, ये मेरा बैक का हो गया। और अभी हम फ्रंट के लिए भी चेक करेंगे, तो सबसे पहले हम हाफ इंच ऊपर ऐसे छोड़ देंगे और यहाँ से ही हम इसको चेक करना शुरू करेंगे। और ध्यान रहे कि ये जो मेरा मार्जिन है वन एंड हाफ इंच इसका, ये इसी के ही अंदर रहेगा हमारा। तो अभी हम अपने फर्मे को ऐसे उठाएंगे और ये दो, दो पॉइंट हमें मिले हैं, हमें इसका यहाँ पे ऐसे सेंटर लेना है। और जितनी हमारी मोहरी है यहाँ पे यहाँ पे है टेन इंच, तो मैं टेन इंच पे निशान लगाऊँगी और वन एंड हाफ इंच यहाँ पे मैं एक्स्ट्रा लूँगी। तो अभी हम यहाँ पे इस वाले पार्ट को करेंगे, यहाँ पे ऐसे इसके साथ मिलाएंगे। तो अभी देखिए ये स्लीव हमारी कितनी इजीली ड्रॉ हो गई है और ये बिल्कुल प्रॉपर आएगी। और जब हम इसको ब्लाउज में अटैच करेंगे तो ध्यान रहे कि ये वाला जो मार्जिन है हमारा वो कम या ज़्यादा नहीं होना चाहिए, वो बिल्कुल बराबर होना चाहिए। तो हमें इसी तरीके से जो हमने यहाँ पे चेक किया है उसको बिल्कुल हल्के हाथ से यहाँ पे रखना है, खींचना नहीं है और कम भी नहीं करना है, बिल्कुल नॉर्मली रखना है और प्रॉपर यहाँ पे निशान लगाना है। उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो मेरा पार्ट है यहाँ पे, सॉरी ये वाला निशान हमारा अंदर की तरफ आएगा, ये बाहर नहीं लगाना है हमें क्योंकि हमने इसका सेंटर लिया था, तो ये निशान मेरा यहाँ पे अंदर की तरफ आएगा ऐसे। तो अभी जो फाइनल मार्किंग है वो मेरा सेंटर वाला है, तो अभी सेंटर और ये जो मुझे यहाँ पे मैंने निशान लगाया है ये वाला, इसका करेंगे हम यहाँ पे ऐसे सेंटर, और सेंटर से मैं यहाँ पे ऐसे निशान लगाऊंगी। और अभी ये जो हम वन इंच ऊपर गए हैं इस वाले पार्ट से यहाँ से हम यहाँ पे ऐसे राउंड शेप ड्रॉ करना स्टार्ट करेंगे। तो ये मुझे हल्का सा हल्का सा ही मिले यहाँ, मुझे यहाँ पे चुन्नट मिलेगा, हल्का सा ही पफ हम यहाँ पे बनाएंगे। तो अभी हमारा ये फर्मा कंप्लीट हो गया है। अभी हम इसको करेंगे कट, और ऐसे ही मैं फाइनल अस्तर पे भी इसको कट कर लूँगी। और यहाँ पे नीचे की तरफ, नीचे की तरफ मैं यहाँ पे, अगर आप सेम ऐसे ही इसको फोल्ड करना चाहते हैं तो टू इंच का मार्जिन रखें, अगर एक्स्ट्रा पट्टी लगा के इसको फोल्ड करेंगे तो यहाँ पे हम हाफ इंच का मार्जिन रखेंगे, क्योंकि हाफ इंच हमें सिलाई का चाहिए और वो पट्टी हमारी फोल्ड हो जाएगी। ऐसे हम इसमें मार्जिन ऐड करेंगे। तो अभी हम कर लेते हैं इसकी कटिंग। कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। उसके बाद अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, और ऑनलाइन क्लास के लिए अपडेट आपको व्हाट्सएप पे और यूट्यूब की पोस्ट पे भी मिल जाएगा, और इंस्टाग्राम की स्टोरी और इंस्टाग्राम की पोस्ट में भी आपको मिल जाएगा। सो मिलते हैं इसकी स्टिचिंग की वीडियो के साथ, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।